नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का आज की बड़ी खबर में। और बड़ी खबर की शुरुआत हम कर रहे हैं गुजरात से। जी हां, गुजरात चुनाव नज़दीक है और चुनाव से पहले तमाम हद तक तमाम राजनीतिक पार्टियों ने तैयारियां बहुत कर ली हैं। डर बीजेपी को इस बात का है कि कहीं गुजरात में इस बार आम आदमी पार्टी वो तमाम सीटें ना निकाल ले जाए जिन सीटों पर बीजेपी का कब्जा रहा है। यही वजह है कि पीएम मोदी इस वक्त परेशान हैं, यही वजह है कि जेपी नड्डा इस वक्त परेशान हैं, गृह मंत्री अमित शाह परेशान हैं। परेशानी की वजह भी है क्योंकि गुजरात कोई छोटा मोटा राज्य नहीं है, वहाँ से बहुत बड़ी यादें पीएम मोदी की जुड़ी हुई हैं, अमित शाह की जुड़ी हुई हैं और गुजरात जो है वो बीजेपी का गढ़ कहा जा रहा है। देखिए, इन सब में देखा जा रहा है कि गुजरात में बीजेपी को हराने के लिए आम आदमी पार्टी हर तरह के दांव तो चल रही है, लेकिन क्या हरा पाएगी ये एक सवाल रहेगा। और हिंदुत्व कार्ड जो खेला है आम आदमी पार्टी ने वो कितना फ़ायदा पहुंचाएगा ये एक सवाल रहेगा। लेकिन गुजरात में गुजरात चुनाव से पहले अगर देखा जाए आम आदमी पार्टी और कांग्रेस अगर एक साथ हाथ मिला लेती हैं तो क्या दोनों पार्टियां एक साथ मिलकर बीजेपी को धूल चटा पाएंगी? क्या बीजेपी का सामना कर पाएंगी? देखिए, बीजेपी के लिए इस वक्त गुजरात चुनाव ऐसा है कि करो या मरो, या तो चुनाव जीतना है या तो चुनाव जो है उन्हें हार ही जाना है। हारने का तो सवाल रहा नहीं क्योंकि गुजरात बीजेपी इतनी आसानी से जाने नहीं देगी। जाहिर सी बात है कि गुजरात चुनाव केवल गुजरात तक सीमित नहीं है, इसका सीधा सीधा असर 2024 तक पड़ रहा है। यही वजह है कि बीजेपी ने अपना पूरा जोर लगा रखा है। हालांकि बीजेपी ने अभी अपने पत्ते खोलने शुरू नहीं किए हैं और अभी देखा जा रहा है कि विपक्ष की बारी है, विपक्ष जितने पत्ते खोल रहा है उसको ध्यान में बीजेपी रख रही है। और जैसे ही चुनाव की तारीखों का ऐलान होगा, हमें ऐसा लग रहा है कि शायद कई बड़े पत्ते खेलेगी गुजरात में बीजेपी और पूरा माहौल बदलेगी। लेकिन गुजरात चुनाव से पहले जो सियासी समीकरण अगर हम देख रहे हैं, जो माहौल को हम देख रहे हैं, वो ये है कि जनता एक ही बात कर रही है कि आम आदमी पार्टी को आना चाहिए, आम आदमी पार्टी को मौका दिया जाना चाहिए। खुद अरविंद केजरीवाल ने कहा कि भाई जिस पार्टी को जिस पार्टी को आपने 27 साल गुजरात में मौका दिया, क्या एक पार्टी को आप 5 साल मौका नहीं देंगे? तो जो बातें अरविंद केजरीवाल कर रहे हैं, गुजरात की जनता उन चीज़ों को देख रही है, समझ रही है, ध्यान से सुन रही है। तो शायद ऐसा लग रहा है कि गुजरात चुनाव से पहले इस बार सबसे ज़्यादा जो माहौल है वो आम आदमी पार्टी की तरफ तो दिखता नजर आ रहा है। और शायद अगर बीजेपी को हराना है तो आम आदमी पार्टी अगर कांग्रेस के साथ हाथ मिला लेती है तो बहुत बड़ा फायदा गुजरात में दिखता नजर आएगा। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।